डियर स्टूडेंट्स, आज हम sets के lecture 3 में पढ़ेंगे operations on sets. ये sets का बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्शन है। हम शुरू करते हैं। पहला यहाँ पर ऑपरेशन है intersection. Intersection of sets. Definition क्या है? The intersection of sets A and B is the set of all those elements that belongs to both A and B. Means कि A intersection B एक ऐसा set होगा जिसमें कि ए और बी के सारे एलिमेंट्स आएंगे। जैसे यहाँ पर इसकी सेट बिल्डर मेथड में देखिए डेफिनेशन क्या है, A intersection B। हम दो sets के intersection को A intersection B इस तरीके से शो करते हैं। ये जो कैपिटल यू है यहाँ पर ये उल्टा लिखा जाता है। इसकी सेट बिल्डर मेथड से डेफिनेशन है x such that x belongs to A and x belongs to B, यानी कि x कोई एलिमेंट अगर A intersection B का है तो वो A में भी होगा और B में भी होगा। इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं स्टूडेंट्स। जैसे मान लीजिए कि A कोई set है 1 3 5 6 और B कोई set है 3 4 5 7, तो इनका intersection हम शो करेंगे A intersection B से। इसको हम पढ़ेंगे A intersection B, लिखा इस तरीके से जाएगा ये। इसमें हम A और B के वो एलिमेंट्स लेंगे जो दोनों sets में होंगे। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि ये 3 और 5 दोनों sets में है, तो हम यहाँ पर 3 और 5 ये दो एलिमेंट इस intersection set में लेंगे। तो इस तरीके से हमारा यहाँ पे दो sets का intersection निकाला जाएगा। एक और एग्जाम्पल आते हैं यहाँ पर, ये फर्स्ट एग्जाम्पल। अब सेकंड एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे कि मान लीजिए हमसे कह दिया जाए कि A intersection phi निकालिए। अब A intersection phi, तो A हम यही लिख लेंगे 1 3 5 6, A और B हम यही लेके चल रहे हैं आगे के एग्जाम्पल्स में भी। intersection फाई, फाई का मतलब आप समझते हैं नल सेट, एम्प्टी सेट, यानी कि उसमें कोई भी एलिमेंट नहीं होगा। तो ये हमने नल सेट बना लिया फाई, या इस तरीके से शो किया जाता है एम्प्टी सेट को। अब हम अगर देखें कि इन दोनों में कौन सा एलिमेंट कॉमन है, तो हमको यहाँ पर कोई भी एलिमेंट कॉमन नहीं दिखेगा क्योंकि इसमें कोई एलिमेंट है ही नहीं, और यहाँ पर 1 3 5 6 है, तो इसमें कोई भी एलिमेंट कॉमन नहीं दिखेगा। तो हम इस तरीके से यहाँ पर नल सेट एक बना देंगे या फाई आंसर दे देंगे। तो आप इस एग्जाम्पल से ये समझ गए होंगे कि अगर किसी set का हम एम्प्टी सेट से intersection लेंगे तो एक हमको एम्प्टी सेट ही मिलेगा। एक और एग्जाम्पल पे आते हैं।
जैसे मान लीजिए कि ए है वन थ्री फाइव और बी हमने मान लिया है टू फोर सेवन। तो स्टूडेंट जब हम यहाँ पर इनका intersection निकालेंगे तो हमको यहाँ पर कोई भी एलिमेंट नहीं मिलेगा जो कि दोनों सेट्स में हो, तो हम यहाँ पर नल सेट बना के छोड़ देंगे, मतलब सेट खाली छोड़ देंगे, यानी कि यहाँ पर भी आंसर हमारा फाइव ही आएगा। आंसर यहाँ पे दोनों में फाइव आया है, लेकिन केसेस अलग-अलग हैं। यहाँ पर किसी सेट का नल सेट से intersection लिया गया था तो intersection फाइव नल सेट मतलब एम्प्टी सेट आया था, और यहाँ पर दो नॉन एम्प्टी सेट्स हैं। देखिए ये दोनों नॉन एम्प्टी सेट्स हैं, इनका intersection फाइव आ रहा है, तो आंसर ये इसका हो गया। अब एक बात जो यहाँ पर है आपको ध्यान देने वाली बात है कि ऐसे दो सेट्स जिनका intersection एम्प्टी सेट आए, मतलब कि उनमें कोई भी एलिमेंट कॉमन ना आए, तो ऐसे सेट्स डिसजॉइंट सेट्स कहलाते हैं। Here A and B are disjoint sets. इस बात को आप विशेष ध्यान रखिएगा कि डिसजॉइंट सेट्स क्या होते हैं। अब हम आते हैं स्टूडेंट्स union ऑफ सेट्स पे। The union of sets A and B is the set of all those elements which belongs either to A or B or both A and B. Means कि A intersection B में वो एलिमेंट आएंगे जो A में होंगे या B में होंगे या दोनों में होंगे। अब इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। तो एग्जाम्पल में हम यहाँ पर A और B यही ले लेते हैं जो मैंने इस एग्जाम्पल में लिए थे। तो इनका union हम शो करेंगे A union B से। ये इधर मैंने इसकी सेट बिल्डर मेथड से डेफिनेशन लिखी है, A union B equal to X such that X belongs to A और X belongs to B, X A में होगा या B में होगा। तो अब हम यहाँ पर देखते हैं कि कैसे हम A union B निकालेंगे। तो A union B में हम A के एलिमेंट लेंगे और B के एलिमेंट लेंगे और जो दोनों में है उनको हम एक बार लिख लेंगे। यहाँ पर A और B के सारे एलिमेंट ले लिए जाएंगे कुल मिला के, और जो दोनों में है उनको हम एक बार लिख लेंगे। तो यहाँ पर देखिए union क्या होगा, वन थ्री, ऑर्डर से लिख लेते हैं हम छोटे से बड़े की ओर, फोर फाइव सिक्स सेवन। तो आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि मैंने ए और बी दोनों के सारे एलिमेंट्स लिख लिए हैं। अब जैसे यहाँ पे थ्री और फाइव दोनों सेट्स में था तो उसको मैंने एक ही बार लिखा है। सेट्स में एलिमेंट्स कभी भी रिपीट नहीं किए जाते हैं। तो आप इससे समझ गए होंगे कि कैसे union निकालना है। intersection में हमें दोनों के कॉमन एलिमेंट्स लिखने हैं और union में हमें ए और बी के सारे एलिमेंट्स लिख लेने हैं। एक और एग्जाम्पल देखिए, ए union फाई, जैसे हमने यहाँ पर ए और बी का intersection निकाला था, ऐसे ही अब यहाँ पे हमें ए और सॉरी ए और नल सेट का intersection निकाला था, ऐसे ही ए और नल सेट का union निकालना है। तो देखिए इसमें ए और इस नल सेट के सारे एलिमेंट ले लिए जाएंगे। तो ए के एलिमेंट तो हो गए हमारे वन थ्री फाइव सिक्स और इस नल सेट में कोई भी एलिमेंट नहीं होगा। तो इस तरीके से जब हम दोनों सेट्स के एलिमेंट्स लेंगे तो उसमें केवल जो है वो ए के ही एलिमेंट आएंगे, आप देख रहे होंगे। क्यों? क्योंकि इसमें कोई एलिमेंट है ही नहीं नल सेट में। तो इस तरीके से इसका आंसर ए आएगा। तो ए का नल सेट के साथ union अगर हम लेंगे तो ए आएगा और ए का नल सेट के साथ intersection लेंगे तो फाई आएगा। स्टूडेंट्स, अब हम आते हैं डिफरेंस ऑफ सेट्स पे। डिफरेंस ऑफ सेट्स को हम यहाँ पर ए माइनस बी से शो करते हैं और इसकी डेफिनेशन है the difference of sets A and B is the set of all those elements of A which does not belongs to B. Means कि ए के वो सारे एलिमेंट हमको लेने हैं ए माइनस बी में जो कि बी में ना हो। ए के वो सारे एलिमेंट लेने हैं जो बी में ना हो। अब इसको एक एग्जाम्पल से आप देखिएगा स्टूडेंट्स, जैसे हम मान लेते हैं कि ए जो है वो वन टू फोर फाइव है और बी हमने मान लिया कि फोर फाइव सेवन एट है। अब हमको मान लीजिए यहाँ पर ए माइनस बी निकालने के लिए कहा गया है। तो स्टूडेंट्स डेफिनेशन के अकॉर्डिंग हम ए के वो एलिमेंट लेंगे जो बी में ना हो। All elements of A which does not belongs to B, मतलब ए के वो एलिमेंट जो बी में ना हो। तो देखिए यहाँ पर ये वन और टू जो एलिमेंट है वो ए का एलिमेंट है और ये बी में नहीं है। तो हम यहाँ पर केवल वन और टू को लेंगे, फोर फाइव को नहीं लेंगे, क्योंकि फोर फाइव ए के तो एलिमेंट हैं लेकिन ये बी के भी एलिमेंट है। तो हमें ए माइनस बी में वो एलिमेंट लेने चाहिए जो ए में हो और बी में ना हो। वैसे एक इसका सिंपल सा एक तरीका है कि ए और बी के कॉमन एलिमेंट आप हटा दीजिए। ये रफ की वर्किंग है, मैं यहाँ पे आपको करके समझाए दे रहा हूँ। जैसे फोर और फाइव मैंने हटा दिया ये, अब जो ए में बचा वो ए और ए में बचा हुआ जो एलिमेंट्स हैं वो ए माइनस बी में लिख लिए जाएंगे। और अगर हमको मान लीजिए बी माइनस ए निकालने के लिए कहा गया है तो बी माइनस ए में हम बी के बचे हुए लिखेंगे। ए माइनस बी में जैसे हमने ए के बचे हुए लिखे ये कैंसिल करने के बाद, ऐसे ही बी माइनस ए में हम बी के बचे हुए एलिमेंट लिखेंगे, मीन्स कि सेवन और एट। तो आप इस एग्जाम्पल से समझ चुके होंगे कि कैसे हमको डिफरेंस ऑफ टू सेट्स ये निकालना है। अब हम आते हैं symmetric difference of two sets. Symmetric difference को सबसे पहले तो स्टूडेंट्स हम देखते हैं कि हम किससे शो करेंगे। तो ए डेल्टा बी इसको यहाँ पे, या ए एक सर्किल के अंदर एक प्लस बनाते हैं हम और बी, इन दोनों को ही हम यहाँ पर symmetric difference से शो करेंगे। दोनों का ही मतलब यहाँ पर symmetric difference है। अब इसका मतलब क्या है कि symmetric difference बी, इसको हम पढ़ेंगे ए symmetric difference बी, ये A minus B union B minus A के बराबर होता है। ये ए symmetric difference बी के लिए फार्मूला दिया गया है equal to A minus B union B minus A. तो अब स्टूडेंट्स हम इसी एग्जाम्पल में आते हैं। मान लीजिए आपको यह क्वेश्चन ही दिया गया है कि ए दिया गया है, बी दिया गया है और आपसे कहा गया है कि symmetric difference इनके बीच का निकालिए, मीन्स कि ए डेल्टा बी ये निकालिए। तो हम ए माइनस बी निकालेंगे और बी माइनस ए निकालेंगे, फिर इन दोनों का हम यहाँ पर union ले लेंगे। ए माइनस बी हमने लिख लिया वन टू और बी माइनस ए लिख लेंगे सेवन एट, और इनका हम union ले लेंगे तो ये वन टू सेवन एट आ जाएगा। तो स्टूडेंट्स इस तरह से ए symmetric difference बी आ जाएगा। लेकिन हमको ये वर्किंग करके दिखानी होगी। इसमें पहले हम दोनों अलग-अलग ए माइनस बी और बी माइनस ए निकालेंगे, फिर ये फार्मूला लिखेंगे और फिर इसमें ए माइनस बी और बी माइनस ए रख के उनका union लेंगे। तो इस तरीके से ये हमारा symmetric difference आ जाएगा। स्टूडेंट्स नेक्स्ट operation है complement ऑफ ए सेट। लेकिन इसको पढ़ने से पहले हमको यूनिवर्सल सेट क्या होता है ये जानने की ज़रूरत है। तो आप सबसे पहले देखिए कि ये यूनिवर्सल सेट क्या है। Universal set is a set that contains all sets under consideration. Means कि हमको जैसे मान लीजिए कि दो या तीन सेट दिए गए हैं, इसको आप एक एग्जाम्पल से समझिएगा। जैसे ए मान लीजिए दिया गया है वन थ्री फाइव और बी मान लीजिए दिया गया है टू फोर सेवन।
अब ये कंसिडरेशन सेट्स का क्या मतलब है कि हमें वो सेट्स जो दिए गए हैं जिन पर कि हमें ऑपरेशन लगाकर नया सेट निकालना है, मींस कि अब हमको ए union बी निकालना है, ए intersection बी निकालना है या ए डिफरेंस बी निकालना है, तो ये सेट्स अंडर कंसिडरेशन कहलाएंगे। तो यूनिवर्सल सेट एक ऐसा सेट होता है जिसमें कि ये जो कंसिडरेशन सेट होते हैं इनके सारे एलिमेंट्स आ जाएं। इसको हम शो करते हैं कैपिटल यू से। इसमें जो भी कंसिडरेशन सेट है उनके सारे एलिमेंट आ जाएं, यानी कि one two three four five seven. तो इस तरीके से स्टूडेंट्स ये हमको यूनिवर्सल सेट मिल जाएगा। अब यूनिवर्सल सेट में ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ यही एलिमेंट्स हों, ए और बी के मिनिमम सारे एलिमेंट्स होने चाहिए और इसके अलावा जो भी एलिमेंट्स इसमें और भी अगर बढ़ जाते हैं तो भी वो यूनिवर्सल सेट होगा इन कंसिडरेशन सेट्स का। तो जैसे हम यहाँ पर यूनिवर्सल सेट और भी ले सकते हैं, जैसे इसमें हम one two three four five six seven eight यहाँ तक अगर हम बढ़ा देते हैं तो भी ये इन कंसिडरेशन सेट का यूनिवर्सल सेट होगा। मीन्स कि इस यूनिवर्सल सेट के जितने भी सुपर सेट्स होंगे वो सब यहाँ पर यूनिवर्सल सेट कहलाएंगे इसके। तो इस तरीके से आप समझ गए होंगे कि यह यूनिवर्सल सेट क्या होता है। एक तरीके से हम ये कह सकते हैं कि ए बी सी जितने भी सेट्स दिए गए हैं उनका ये union होता है। आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर इन दोनों सेट्स का union लेकर ही ये सेट लिखा गया है और उसमें फिर एक दो तीन या जितने भी एलिमेंट्स और बढ़ा दिए जाएं तो भी वो यूनिवर्सल सेट ही होगा इन कंसिडरेशन सेट का। अब हम आते हैं student complement of a set. Complement of a set को हम डिनोट करते हैं ए डैश या ए सी से। इसको ए सी पढ़ेंगे, पावर में सी लिखा है, ये पावर नहीं है, केवल ये लिखने का तरीका है स्टूडेंट्स। इसके लिए फार्मूला गिवन है A dash equal to U minus A. अब अगर हम इसकी सेट बिल्डर मेथड से डेफिनेशन पे आएँ तो डेफिनेशन जैसे A minus B A difference B की दी गई है, सेम ऐसे ही ए डैश की हम डेफिनेशन दे सकते हैं X such that X belongs to U and X does not belongs to A. तो ये यहाँ पर सेट बिल्डर मेथड से complement ऑफ ए सेट की डेफिनेशन है। अब एक एग्जाम्पल देखते हैं। यू मान लिए दिया गया है हमको one two three four five six, और ए सेट हमको दिया गया है टू थ्री फाइव, तो ए डैश यहाँ पर होगा u माइनस ए। तो u माइनस ए सेम हम जैसे A minus B A difference B हमने निकाला था वैसे ही यहाँ पर निकाल देंगे। तो इन दोनों के अगर कॉमन हम हटा देंगे टू थ्री और फाइव, ये रफ की वर्किंग है स्टूडेंट्स, ये आपको फेयर में नहीं करना है कैंसिलेशन वाली वर्किंग, ये आप रफ में करके देखेंगे। तो जो पहले वाले सेट में बचेगा, पहले वाला सेट क्या है यू, इसके एलिमेंट्स इसमें आएंगे, तो यहाँ पर वन फोर सिक्स आ जाएगा। जैसे ए डिफरेंस बी हमने निकाला था, सेम इसी तरीके से यहाँ पर ए डैश मीन्स कि यू और ए का डिफरेंस निकाला गया है। तो आप इस एग्जाम्पल से समझ गए होंगे कि complement ऑफ sets कैसे निकाला जाएगा। स्टूडेंट्स, नेक्स्ट वीडियो में मैं इन ऑपरेशंस को वेन डायग्राम से बताऊंगा, उसको आप देखिएगा तो ये ऑपरेशंस जो हैं वो आपको और ढंग से क्लियर हो जाएंगे। बाकी अब आप अपनी एक्सरसाइज देखिएगा, जो भी इस मैटर से रिलेटेड एक्सरसाइज आपकी बुक में हो उसको आप लगा सकते हैं, उसको आप लगाइएगा आराम से।